Good morning student. Previous video class में हमने चैप्टर सिक्स उषा की कविता स्टार्ट किए थे। उषा की कविता का कंप्लीट अर्थ हमने कर लिया। आज इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है उसमें फर्स्ट है आपके उषा कविता में है, तो उषा कविता में किसका वर्णन हुआ है? आंसर आएगा इसमें आपका सवेरे की लालिमा का वर्णन हुआ है। सेकंड है आपका जादू टूटता है उषा का में जादू का अर्थ है। आंसर है आपका आकर्षण, कि जादू जो प्राकृतिक उषा का जो जादू है वह टूटता है तो वह आकर्षण होता है, उसका जादू का अर्थ है आकर्षण। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपके वेरी शॉर्ट टाइप से वो देखिए, जो फर्स्ट नंबर का जो क्वेश्चन है वो है भोर का आकाश किसके समान नीला है? आंसर है कवि के अनुसार भोर का आकाश नीले शंख के समान स्वच्छ व सुंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कवि ने नभ को राग से लिपा हुआ चौका क्यों कहा है? आंसर लिखेंगे, भोर के समय नभ में कुछ धुंधलापन एवं कुछ हल्का प्रकाश मिलने पर राग जैसे रंग उभर जाने से तथा आकाश में कुछ नमी के कारण काला दिखाई दे रहा है। राग से लिपा हुआ गीला चौका भी काला व नमीयुक्त दिखाई देता है, इसलिए कवि ने नभ को राग से लिपा हुआ चौका कहा है कि जिस प्रकार से जो चौका होता है वो हल्का सा कालापन और हल्का नमीयुक्त होता है। तो कवि ने जिस प्रकार जब थोड़ा अंधेरा होता है और उषा की किरणें भोर के समय हल्का सा अंधेरा होने पर और उसमें नमी युक्त होता है आकाश में, तो ऐसा लगाई दे, ऐसा दिखाई देता है जैसे कि मानो गीला चौका हो। उसकी कल्पना कवि ने की है। गीले ग्रामीण परिवेश से प्रकृति का सौंदर्य की कल्पना करते हुए कवि ने कहा है कि जिस प्रकार से गीला चौका दिखाई देता है उसी प्रकार से आकाश में भी जो है हल्का प्रकाश जब होता है और नमी युक्त होता है तो ऐसा लग रहा है मानो गीला चौका हो रहा हो। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्ड, उषा का जादू टूटने का क्या तात्पर्य है? आंसर है कवि के अनुसार उषा काल में प्राकृतिक सौंदर्य एवं विशेष आकर्षण होता है। उषा का जादू का टूटने से तात्पर्य है सूर्य उदय होते ही आकाश के पल पल परिवर्तित मनोहारी दृश्य का समाप्त हो जाना तथा आकाश का स्थायी नीला रंग प्राप्त करना। उषा का जादू, उषा का जादू होता है कि जिस प्रकार से जब प्रातःकालीन होता है तो प्राकृतिक दृश्य पल पल परिवर्तित होता है कि जब हल्का अंधेरा होता है तो उसमें कालापन लिए हुआ होता है। जब जैसे जैसे सूर्य की किरणें निकलती है तो वो हल्की सी लालिमा लिए हुए होती है तो वो अपना फिर उसके बाद में जब पूर्ण रूप से जब सूर्योदय होता है तो वो अपना श्वेत रंग में आता है और जितनी भी आभाएँ होती है वो धीरे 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 समाप्त होती चली जाती है और फिर एक अपने स्थायी रूप में जो है वो आ जाता है कि सूर्य जो है चमकीला श्वेत रंग में दिखाई देता है और नीला पूरा रंग का आकाश दिखाई देने लगता है। यहाँ होते हैं आपके very short very short type से जो क्वेश्चन आंसर थे वो कंप्लीट। अब है शॉर्ट टाइप से क्वेश्चन आंसर। उसमें देखिए, लाल केसर तथा लाल खड़िया चाक के माध्यम से कवि क्या व्यक्त करना चाहता है? आंसर है, लाल केसर और लाल खड़िया चाक के माध्यम से कवि काले आकाश में छाई सूर्य की लालिमा व्यक्त करना चाहता है। उषा काल में जब आकाश में सूर्य की हल्की लाल किरणें फैलने लगती है तो उसके लिए कवि ने लाल केसर का फैलना बताया है। कुछ क्षण बाद जब आकाश रात के रंग का लगता है, तब सूर्य की लाल किरणें कुछ अधिक उभरने लगती है तो ऐसा लगता है मानो जैसे किसी ने बहुत काली सील पर लाल केसर को पीसकर धो लिया हो अथवा किसी नवयुवक साक्षर ने अपने हाथों से लाल खड़िया चौक मल दिया हो। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव। उषा कविता में कवि का क्या संदेश है? आंसर है, उषा कविता में कवि ने नए उपमानों, बिंबों, प्रतीकों के माध्यम से संदेश दिया है कि प्रातःकाल प्राकृतिक परिवेश में जिस तरह गतिशीलता आ जाती है, उसी तरह हमें भी अपने जीवन को गतिशील एवं जीवंत रखना चाहिए। वर्तमान समय में भौतिक वस्तुएँ एकत्रित करने की लालसा में मनुष्य की दिनचर्या परिवर्तित हो गई है। वह प्रकृति से दूर होता जा रहा है। प्रस्तुत कविता में कवि ने बताया है कि हमें प्रकृति से शिक्षा ग्रहण करनी चाहिए। मनुष्य को प्राकृतिक दृश्यों का आनंद प्राप्त करके वह सुखपूर्वक जीवन व्यतीत करने का संदेश कवि ने प्रस्तुत कविता में दिया है। कवि कवि ने बताया है कि जिस प्रकार से प्रकृति गतिशील होती है, यानी कि निरंतर बदलती रहती है और आगे बढ़ती रहती है, उसी प्रकार से जो है मनुष्य का जीवन भी हमेशा गतिशील और जीवंत रहना चाहिए। आजकल वर्तमान समय में समय के अभाव में या भौतिक वस्तुओं के लालसा में जो है दिनचर्या परिवर्तित हो गई है और व्यक्ति प्रकृति से दूर होता जा रहा है। कवि ने जो उषा कविता है उसके माध्यम से यह संदेश दिया है कि प्रकृति से जो प्राकृतिक दृश्य है उसका व्यक्ति को आनंद लेना चाहिए और सुखपूर्वक अपना जीवन व्यतीत करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, उषा कविता की प्रमुख शिल्पगत विशेषता क्या है? आंसर है उषा कविता की प्रमुख शिल्पगत विशेषता यह है कि इसमें कवि ने परंपरा से हटकर नवीन उपमानों और बिंबों का सफल प्रयोग कर कवि ने आकाश के परिवर्तित मनोहारी दृश्य के लिए काव्य परंपरा से हटकर ग्रामीण परिवेश से संबंधित नए उपमानों का प्रयोग किया है। रूपक एवं उपमा अलंकार के द्वारा उषा काल के आकाश एवं चारों ओर के आकर्षक दृश्य का सुंदर शब्द चित्र कवि ने प्रस्तुत किया है। प्रस्तुत कविता में शब्दावली अति सरल, सुबोध और भावानुरूप है। यहाँ होते हैं आपके शॉर्ट टाइप से क्वेश्चन आंसर कंप्लीट। नेक्स्ट है आपका लॉन्ग टाइप से जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवन, शमशेर बहादुर सिंह की उषा कविता का प्राकृतिक वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। आंसर है उषा कविता में कवि ने प्रातःकालीन प्रकृति का मनोरम चित्रण किया है। प्रातःकालीन आकाश कवि को बहुत नीले शंख के समान स्वच्छ व सुंदर लग रहा है। भोर का आकाश कुछ काला और नमी से युक्त दिखाई दे रहा था। उस पर आकाश में सूर्य की लालिमा बहुत सुंदर लग रही थी। वह दृश्य ऐसा लग रहा था जैसे बहुत काली सील पर लाल केसर लगी हुई हो अथवा काली स्लेट पर लाल खड़िया चौक लगा हुआ हो। इसके पश्चात सूर्य का प्रतिबिंब नीले आकाश में झिलमिलाता दिखाई देने लगता है। वह दृश्य नीले जल में झिलमिलाती हुई एक सुन, एक सुंदरी की देह जैसा लगता है। सूर्य उदय होने पर उसके प्रकाश से सारे पेड़ पौधे एवं परिवेश आलोकित हो जाते हैं।
धरती पर नव चेतना का संचार होता है। पूर्ण सौंदर्य होने पर आकाश का पल पल परिवर्तित सौंदर्य समाप्त हो जाता है। यहाँ होते हैं आपके क्वेश्चन आंसर कंप्लीट। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो व्याख्या टाइप से है, वो व्याख्या आपको अर्थ में कंप्लीट करवा दी है। आप सभी को ये क्वेश्चन आंसर फिर नोटबुक में राइट करना है। कल की क्लास में हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे।